नमस्ते सभी अधिकारियों, मुख्याध्यापकों, यहाँ पर उपस्थित शिक्षकगण तथा सभी बच्चों को मेरा सुबह का हार्दिक नमस्कार। मेरा नाम मनीषा गुप्ता है। मैं के जी एस सर्वोदय स्कूल की शिक्षिका हूँ। बच्चों, आज मैं आपको हिंदी विषय पढ़ाने जा रही हूँ। पिछली तासिका में हमने नौवां पाठ पढ़ा था। आज हम उसके आगे का कौन सा पाठ पढ़ेंगे इसकी पूरी जानकारी मैं आपको दूंगी। लेकिन सबसे पहले आप लोगों को जो हम ये ऑनलाइन शिक्षण ले रहे हैं और जूम पे हमारा ऑनलाइन पढ़ाई चालू है, इसके बारे में कुछ नियम बता देती हूँ बच्चों आपको, ठीक है। आपका स्क्रीन पर जो माइक बना है, माइक और जो कैमरा बना है उसको आपको ऑफ रखना है। जब टीचर आपको प्रश्न पूछेंगी, जब आपको बोलेंगी, तभी आपको माइक ऑन करना है और कैमरा ऑन करना है। उसके पहले बच्चों सारी चीजें बंद कर दो, माइक भी ऑफ कर दो और कैमरा भी ऑफ कर दो। क्यों बच्चों? क्योंकि जब टीचर बोलेंगी आप लोग भी वहां से आप लोग की आवाज आएगी तो आप लोगों को ही सुनाई नहीं देगा, है ना बच्चों? समझ रहे हो आप? तो आप लोगों को क्या करना है, माइक भी बंद रखना है, कैमरा भी बंद रखना है। ओके, वेरी गुड बच्चों। इसी तरह से कैमरा बंद रखो, लेकिन टीचर की सारी बातें आप सुनते रहो, है ना? सुनाई दे रही है ना बच्चों बातें? ठीक है, ओके। तो आज हम अपनी पढ़ाई चालू करने जा रहे हैं, ठीक है। तो वो पढ़ाई में हम हिंदी का कौन सा पाठ ले रहे हैं वो मैं आपको नहीं बताऊंगी बच्चों। मैं क्या करूंगी, सबसे पहले आपको एक कविता सुनाऊंगी, ठीक है। और उस कविता में से ही हम अपने पाठ का नाम ढूंढेंगे। ओके बच्चों, तो मैं आपको एक कविता सुनाने जा रही हूँ। वह स्क्रीन पे आपको कविता दिखाई देगी, वो आप लोग देखिए और टीचर किस तरह से गा रही है उसे सुनिए, क्योंकि ये गीत आपको याद भी करना है। सुस्वागतम बच्चों, आप लोगों का इस पाठ में स्वागत है। अब हम कविता की तरफ बढ़ते हैं। सभी बच्चों को दिख रहा है ना कविता? ठीक है, अब हम लोग कविता गाएंगे।
सोमवार को आई रेल, छुक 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 छुक। सोमवार को आई रेल, मंगलवार को खेले खेल, मंगलवार को खेले खेल, बुधवार को नानी आई, बुधवार को नानी आई, गुरुवार को खाई मिठाई, गुरुवार को खाई मिठाई, शुक्रवार को केला खाया, शुक्रवार को केला खाया, शनिवार को रबड़ी खाई, शनिवार को रबड़ी खाई, फिर आया प्यारा रविवार, फिर आया प्यारा रविवार, आओ खेले कूदे यार, आओ खेले कूदे यार। बच्चों, रविवार का दिन आपको अच्छा लगता है ना? हाँ, क्यों नहीं अच्छा लगेगा? रविवार तो सबको अच्छा लगता है। क्यों? क्योंकि उस दिन हमारी छुट्टी रहती है, ना हमको स्कूल जाना रहता है, ना हमको पढ़ाई करनी रहती है। बच्चे बोलते हैं एक दिन तो पीछा छूटा, रविवार है, आज हम एकदम आराम करेंगे, आज हमारी छुट्टी है, नो पढ़ाई, ओनली खेल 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 खेलेंगे हम लोग, है ना। इसीलिए सबको रविवार बहुत पसंद है। तो क्या बोल रहा है इस कविता में? फिर आया प्यारा रविवार। रविवार को प्यारा बोल रहा है, क्यों? क्योंकि छुट्टी होती है। और आओ खेले कूदे यार, छुट्टी का दिन खाली, सभी बजाओ ताली। छुट्टी का दिन खाली, सभी बजाओ ताली। ठीक है बच्चों, आपने कविता सुनी, अच्छी लगी? हम्म अब मुझे आप लोग बताएंगे कि इस कविता में खास क्या बताया गया है। क्या बताया गया है? हाँ, सही बताया आपने, इसमें वार के नाम बताए गए हैं। रेल कब आई? सोमवार को। खेल खेले कब? मंगलवार को। नानी कब आई? बुधवार को। गुरुवार को मिठाई खाई, है ना, कर्सर लिखा, गुरुवार को मिठाई खाई, शुक्रवार को केला खाया, शनिवार को रबड़ी खाई और रविवार को छुट्टी आई। तो इस कविता में इस कविता में हमने क्या देखा बच्चों?
सही बताया आपने, सप्ताह के दिन। हमने सप्ताह के दिन देखे। सप्ताह के दिन में रविवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार। बच्चों, इस कविता में इन वार की चर्चा है ना कि सोमवार को हमने क्या किया, मंगलवार को क्या किया। हाँ, तो इस कविता में हमें सप्ताह के सातों दिन दिखाई दिए। एक बार मैं आपको फिर से दोहरा देती हूँ। रविवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार और शनिवार। तो बच्चों, ये सात दिनों का एक सप्ताह बनता है। इसमें अंतिम दिन कौन सा दिख रहा है बच्चों? हाँ, अंतिम दिन कौन सा दिख रहा है बताओ? हुँ? एकदम सही बताया आपने, बहुत होशियार हो बच्चों आप तो, एकदम सही बताया आपने। सप्ताह का अंतिम दिन शनिवार है। अब आप लोग बोलोगे टीचर रविवार भी तो आता है, लेकिन स्कूल के हिसाब से हमारा अंतिम दिन कौन सा आता है? शनिवार आता है ना। शनिवार आता है तो हमें बड़ा अच्छा लगता है। क्यों? क्योंकि शनिवार के बाद रविवार आता है और जिस दिन हमारी छुट्टी होती है। तो सप्ताह का अंतिम दिन कौन सा है बताओ बच्चों, बताओ बताओ बताओ। राइट, शनिवार। तो सात दिनों का एक सप्ताह बनता है। जैसा हमने पढ़ा, सात दिनों का एक सप्ताह जिसमें आता है रविवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार। तो आज हम इस पाठ में जो अंतिम दिन था शनिवार, इस दिन के बारे में इस पाठ में हम पढ़ेंगे, जिस पाठ का नाम है सप्ताह का अंतिम दिन। ठीक है बच्चों, पाठ दस, सप्ताह का अंतिम दिन। तो बच्चों, पाठ पढ़ने के पहले आपको अपनी किताब में पाठ दस खोल लेना है। हिंदी Balbharti की किताब में पाठ दस आपको खोलना है। शिक्षिका पहले आप पहले इस पाठ का वाचन करेंगी। आप लोगों को क्या करना है पता है? जहाँ शिक्षिका पढ़ रही हैं वहां पर आपको ध्यान रखना है, अपनी उंगली रखनी है बच्चों, और टीचर किस तरह से पढ़ रही है, किस आरो औरों में जहाँ अवतरण चिन्ह लगा है वहाँ टीचर कैसे पढ़ रही है, जहाँ प्रश्नवाचक चिन्ह है वहाँ टीचर कैसे पढ़ रही है, कहाँ टीचर पूर्ण विराम है वहाँ किस तरह पढ़ रही है। बच्चों ये सबका ध्यान जब आप रखोगे तभी तो वाचन कर सकोगे ना। वाचन करते समय ऐसे थोड़ी रेलगाड़ी की तरह पढ़ते जाना है पढ़ते जाना है, ना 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 ना, ऐसे नहीं पढ़ना है बच्चों। हमको जिस तरह का विराम चिन्ह होता है उसी आरो औरों के साथ हमें किताब का वाचन करना होता है। इसके पहले तो आपको सीखना पड़ेगा ना बच्चों। तो अब टीचर किताब पढ़ने जा रही है। सारे बच्चों ने अपनी किताब खोल ली। पाठ दस सप्ताह का अंतिम दिन सबने खोल लिया ना। अब शिक्षिका वाचन करेगी और आप लोगों को ध्यान से जहां जहां शिक्षिका पढ़ रही है वहां पर आपको उंगली रखते जाना है, ठीक है। और इसके बाद टीचर आपको प्रश्न पूछेगी, इसलिए बिल्कुल ध्यान से देखना बच्चों। बीच में शिक्षिका रुककर आपको पूछ भी सकती है कि मैं कहाँ थी, किसी भी बच्चे को पूछेगी टीचर, तो आप लोग का ध्यान रहेगा ना। हाँ हाँ, वेरी गुड, मुझे मालूम है आप लोग ध्यान रखोगे। ओके, चलिए पाठ पढ़ते हैं हम लोग। सबका ध्यान पाठ में होगा, ठीक है। पाठ दस, सप्ताह का अंतिम दिन। बच्चों दिखाई दे रहा है आपको पाठ? हाँ, पाठ दस, सप्ताह का अंतिम दिन। सप्ताह का अंतिम दिन था। कक्षा में आते ही बहन जी ने विद्यार्थियों के चेहरे देखकर समझ लिया कि आज उनकी पढ़ने की इच्छा नहीं है। उन्होंने कहा, बच्चों आज हम पढ़ाई नहीं करेंगे। बच्चे खुशी से उछल पड़े। बहन जी सबको शांत कराती हुई बोली, सब एक पंक्ति में खड़े हो जाओ। अब हम सब मैदान के मैदान में पेड़ के नीचे चलेंगे। सभी बच्चे पंक्तिबद्ध होकर पेड़ के नीचे आ गए। बहन जी ने सबको अर्ध गोलाकार में बैठने की सूचना दी।
सभी बच्चे फटाफट बैठ गए। तो बच्चों, ये आधा पेज का वाचन हुआ है, ठीक है। आपको समझ में आया टीचर ने किस तरह से पढ़ाया? ठीक है, अब इसके आगे बढ़ते हैं। बहन जी ने पहले से ही पर्चियां बना ली थीं। पर्चियों में किसान, रसोइया, दूध वाला, सब्जी वाला, डॉक्टर आदि के नाम तथा भोजन बनाने की विविध कृतियां लिखी हुई थीं। उन्होंने कहा, बारी बारी से सभी आकर एक एक पर्ची उठाएंगे। पर्ची लेने के बाद सोचने के लिए पांच मिनट का समय मिलेगा। मैं कोई एक उपस्थिति क्रमांक बोलूंगी। उस क्रमांक का विद्यार्थी पर्ची के विषय के अनुसार सामने आकर अभिनय करेगा। शेष सभी विद्यार्थी अभिनय के बाद उस व्यवसाय का नाम बताएंगे। फिर क्या था, अभिनय का खूब रंग जमा। विद्यार्थियों ने एक से बढ़कर एक अभिनय किए। बहन जी ने सभी के अभिनय की खूब प्रशंसा की और आवश्यक मार्गदर्शन भी किया। विद्यार्थी बहुत प्रसन्न थे। घर जाकर उन्होंने अपना अपना अभिनय परिवार के सदस्यों के सामने प्रस्तुत किया। घर वालों ने भी खूब शाबाशी दी। बच्चों ने सोचा कि सप्ताह का अंतिम दिन अच्छा बीता। तो बच्चों, आपने पाठ सुना, किस तरह से टीचर ने किताब का वाचन किया है। धीरे धीरे रुककर, जहाँ अल्प विराम है वहाँ पर थोड़ा सा विराम देकर थोड़ा रुककर आपको इस तरह से किताब का वाचन करना है। तो जब हमारा पाठ हो जाएगा तो आप लोग इसका अभ्यास कीजिएगा। अगली तासिका में मैं आपका वाचन लूँगी, फिर मैं देखूंगी कि आपने टीचर का वाचन सुना है कि नहीं। ठीक है, अगर आपने ध्यान से सुना होगा तो आप बिल्कुल टीचर की तरह पढ़ोगे। ठीक है, तो ये हमने पाठ पढ़ लिया, पाठ पढ़ लिया है हमने, और अब मैं आपको इसको अच्छी तरह से समझाती हूँ। अब अच्छी तरह से समझाऊंगी तो ये पाठ आपको इतनी अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा बच्चों। मैं आपको इसको स्पष्ट करती हूँ कि इस पाठ में बताया क्या है। ओके बच्चों, देखो इस पाठ में क्या है, एक कक्षा का दृश्य है, एक कक्षा का दृश्य है बच्चों इसमें, जिसमें पढ़ाई हो रही है। कक्षा में बहुत सारे बच्चे बैठे हुए हैं। जिस तरह से आपकी कक्षा होती है ना, कक्षा में बैठते हैं और सुबह सुबह शिक्षिका आती हैं। तो क्योंकि ये सप्ताह का अंतिम दिन था, शनिवार था, और जैसे जैसे सप्ताह बीतता है ना, सोमवार को हमारे अंदर बहुत ताजगी होती है। सोमवार आता है, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार आते आते इतने बच्चे इतने थक जाते हैं ना, ऐसे लगता है बहुत बोर हो गए हैं, पढ़ने का मन नहीं कर रहा है। बच्चों आपका भी मन करता है ना कभी कभी ऐसा कि आज नहीं पढ़ना है, नहीं पढ़ना है, नहीं पढ़ना है। तो जैसे ही शिक्षिका कक्षा में आती है, हाँ बच्चों एक बात मैं आपको बता दूं, जैसे इस पाठ में शिक्षिका को ना बहन जी बहन जी कह के बोल रहे हैं। बच्चों शिक्षिका को लोग अलग अलग जगह पर अलग अलग नाम से पुकारते हैं, जैसे कोई टीचर बोलता है, कोई मिस बोलता है, है ना <clears throat> sorry, तो कहीं शिक्षिका बोलते हैं। तो यहाँ जो कक्षा चल रही है इसमें क्या बोल रहे हैं, बहन जी। बहन जी मतलब कौन बच्चों? शिक्षिका, टीचर को वो लोग बहन जी बोल रहे हैं। ओके, ये समझ में आ गया। तो जैसे ही ये सप्ताह का अंतिम दिन था, अंतिम दिन मतलब शनिवार था, और कक्षा में जैसे ही बहन जी ने प्रवेश किया, वैसे ही शिक्षिका ने देखा, सारे बच्चों का चेहरा देखा। अब सारे बच्चों का चेहरा ऐसे था, देखो कोई ऐसे कर रहा है, कोई कोई इस तरह से मुंह बना हुआ था। तो शिक्षिका बहन जी जैसे ही अंदर गई क्लास में, उन्होंने देखा, बच्चों का चेहरा देखा कि अरे आज बच्चे तो बहुत उदास लग रहे हैं, इनके लिए कुछ करना पड़ेगा। तो उन्होंने समझ लिया कि आज बच्चों की पढ़ने की इच्छा नहीं है। तो उन्होंने क्या कहा, ध्यान से सुनो, क्या कहा, बच्चों आज हम पढ़ाई नहीं करेंगे। और जैसे ही बहन जी ने ऐसे बोला, बच्चे एकदम खुशी से उछल पड़े, ये yes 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 करते हो ना बच्चों आप लोग ऐसे। हाँ हाँ, कक्षा में कैसे, जैसे किसी को चित्रकला पसंद होता है, जैसे हम भी कक्षा में पढ़ते हैं तो जैसे हमारा कक्षा में अगर हिंदी चल रहा है, गणित चल रहा है तो और ज्यादा बोर होता है। लेकिन जैसे ही बच्चों को पता चलता है कि अब इसके बाद पीटी का पीरियड है, खेल का पीरियड है और शिक्षिका हमको नीचे लेकर जाएंगी, तो बच्चे बहुत देर से, अरे देर से क्या, एक दिन पहले से ही इंतजार करने लगते हैं कि आज पीटी का पीरियड है, आज टीचर नीचे लेके जाएगी। और टीचर को बार बार वो लोग याद दिलाते हैं, टीचर आज नीचे जाएंगे, टीचर आज खेल का पीरियड है, है ना।
तो ऐसे ही जैसे ही बहन जी ने इसमें कहा कि बच्चों आज हम पढ़ाई नहीं करेंगे, बच्चे खुशी से उछल पड़े, क्या कहना था, ये ये करके ऐसे वो लोग उछल पड़े। तो अब वो लोग शांत भी नहीं हो रहे थे। बहन जी ने सबको शांत कराया, चुप रहो चुप रहो बच्चों चुप रहो। जैसे तुम लोग भी क्लास में चिल्लाते हो तो बहन जी शांत कराती है ना, कोई खुशी वाली बात आप सुनते हो तो सब लोग जैसे ही सूचना आएगी कल छुट्टी है या हम नीचे जा रहे हैं, सारे बच्चे शोर से, सबकी आवाज से क्लास में शोर मचने लगता है, शोर मचने लगता है। तो बहन जी ने पहले सबको शांत कराया, ठीक है। उन्होंने कहा पहले सारे बच्चे शांत हो जाओ, पहले मेरी बात सुनो कि हम पढ़ाई नहीं करेंगे तो करेंगे क्या। जब आप लोग ध्यान से सुनोगे तभी तो आप कर पाओगे। तो सबसे पहले आप एक पंक्ति में खड़े हो जाओ। बच्चों पंक्ति मतलब होता है एक लाइन में, एक कतार में, है ना। जैसे हम स्कूल में आते हैं सुबह या छूटते समय हम कैसे जाते हैं, दौड़ते हुए तो नहीं जाते ना, लाइन बना के जाते हैं ना, अपनी कक्षा में से एक के पीछे एक, एक के पीछे एक करके जिस तरह से लाइन बना के जाते हैं। तो शिक्षिका ने कहा सबसे पहले आप लोग एक पंक्ति में खड़े हो जाओ, एक लाइन में खड़े हो जाओ, एक के पीछे एक, ताकि सब एक साथ दौड़ेंगे तो भगदड़ मच जाएगी, गिर जाएंगे, चोट लग जाएगी। तो इन सब से बचने के लिए पहले हम लोग लाइन बना लेते हैं, पंक्ति मतलब लाइन बना लेते हैं। और उसके बाद हम मैदान में चलेंगे और मैदान में एक पेड़ के नीचे बैठेंगे। सभी बच्चों ने बहन जी की सूचना सुनी और पंक्तिबद्ध होकर पेड़ के नीचे आ गए। अब नीचे आ गए, बहन जी भी नीचे, बहन जी भी नीचे आ गई और बच्चे भी नीचे आ गए शांतिपूर्वक। अब बहन जी ने उनको कहा सभी बच्चे अर्ध गोलाकार में बैठ जाइए। बहन जी ने सबको अर्ध गोलाकार में बैठने की सूचना दी। अर्ध गोलाकार मतलब क्या होता है बच्चों? हमने गणित में पढ़ा था ना भूमितीय आकार, कौन कौन सा आकार था? हाँ, त्रिभुज था, वर्ग था, आयत था, वृत्त था। वृत्त मतलब गोला, तो वृत्त होता है जो पूरा गोला होता है, है ना बच्चों? वृत्त मतलब पूरा गोला होता है। ये देखिए, ये है चूड़ी, इसका आकार कैसा है? गोलाकार। ये पूरा गोला है, है ना। लेकिन शिक्षिका बहन जी ने क्या बोला था? पूरा गोलाकार नहीं, आधा। तो इसको आधा मतलब ऐसा होता है। ठीक है, मैं आपको अच्छी तरह से समझाती हूँ कि अर्ध गोलाकार कैसा। ये देखिए, ये दिखाई दे रहा है बच्चों आपको? इस आकार में बहन जी ने बच्चों को बोला कि सारे बच्चे पहले अर्ध गोलाकार में बैठ जाइए, ऐसी सूचना दी और सारे बच्चे बैठ गए आधा गोला बनाकर। दिख रहा है ना बच्चों आपको?
फिर क्या हुआ? सभी बच्चे फटाफट बैठ गए। बच्चों आपको समझ में आ रहा है? हाँ, इसमें हमने क्या, इस आधे पैराग्राफ में हमने क्या सीखा कि शिक्षिका बहन जी ने बच्चों को पंक्तिबद्ध बनाकर नीचे मैदान में ले गई और उनको अर्ध गोलाकार में बैठने की सूचना दी। ठीक है, अब इसके आगे का पढ़ते हैं हम, क्या बताया गया है। बहन जी ने पहले से ही पर्चियां बना ली थी। पर्चियां जानते हो बच्चों? आज पता है आप लोग अभी भी खेलते होंगे, चोर पुलिस का गेम खेलते हैं ना हम लोग, चोर पुलिस का। तो चार चिट्ठी बनाते हैं हम लोग, फिर उसको ऐसे फोल्ड करते हैं और ऐसे उड़ाते हैं। एक मिनट में आपको बताती हूँ। इस तरह से इस तरह से हम लोग ये ऐसे करते हैं ना, चिट्ठी बनाते हैं, चार चिट्ठी बनाते हैं, उसको फोल्ड करते हैं। तो इसी तरह से बहन जी ने पहले से ही पर्चियां बना ली थी, जिसमें क्या लिख दिया था? सब्जी वाला, रसोईया, फोल्ड कर, दिख रहा है बच्चों, दूध वाला, किसान, दिख रहा है। ऐसे करके शिक्षिका बहन जी ने बहुत सारी पर्चियां बना ली। पर्चियां को ऐसे फोल्ड किया, इस तरीके से फोल्ड करके सारी पर्चियों को बहन जी ने ऐसे फोल्ड कर दिया ताकि वो खोलने के बाद पता चले। फिर उन्होंने क्या किया, एक बाउल में इस तरह से इस तरह से सारी चिट्ठियों को इस बाउल में रख दिया। दिख रहा है बच्चों आपको? ये सब पर्चियां हैं। ये बहुत सारी पर्चियां इस तरह से बनाकर शिक्षिका बहन जी ने तैयार रखी थी, पहले से ही उन्होंने तैयार रखी थी। ठीक है, पर्चियों में किसान, रसोइया, दूध वाला, सब्जी वाला, डॉक्टर। देखिए मैं आपको बताती हूँ पर्चियों में क्या क्या था। ये देखिए, ये किसान है, है ना। किसान का काम क्या होता है? खेतों में हल चलाना, अनाज उगाना, है ना। ये किसान की पर्ची बनाई उन्होंने। रसोईया की पर्ची बनाई। रसोईया का काम क्या होता है बच्चों? खाना पकाना, अलग अलग प्रकार के स्वादिष्ट भोजन बनाना। और इस चित्र में वो क्या कर रहा है बच्चों? हम्म हाँ, सही बताया आपने। वो खाने को चख के देख रहा है कि इसमें नमक मिर्च बराबर है कि नहीं, और बहुत स्वादिष्ट बना है, और उसकी जीभ निकली है और ऐसे कर रहा है।
ओ है ना, ऐसे एक्शन कर रहा है। फिर क्या है, ये है दूध वाला। दूध वाला आता है ना, दूध वाले भैया आते हैं, हमको दूध देते हैं, ताजा दूध ले लो, दही ले लो, है ना, इस तरह से। ये कौन है बच्चों? देखो पीछे दूध का कैन है उनके पीछे, ये है दूध वाले भैया जी। फिर कौन है? ये है सब्जी वाला। सब्जी वाला क्या करता है बच्चों? सब्जी बेचता है, ताजी ताजी सब्जी ले लो, हरी हरी सब्जी ले लो, हाँ। और ये है डॉक्टर। डॉक्टर हमारा, हम जब बीमार पड़ते हैं तो किसके पास जाते हैं बच्चों? डॉक्टर के पास। और जब डॉक्टर के पास जाते हैं हम तो सबसे पहले हम बैठते हैं, अपनी तकलीफ बताते हैं, तो डॉक्टर क्या करता है, हमें पहले चेक करता है। देखो फिर वो ऐसे चेक करता है, लंबी सांस लो, नब्ज दिखाओ, इस तरह से डॉक्टर करता है ना। तो ये सारी चीजें टीचर ने सारे बच्चों को पहले सबका मार्गदर्शन किया। देखो किस तरह से बहन जी बैठी हुई है और बच्चे अर्ध गोलाकार में बैठे हुए हैं और शिक्षिका सबको चित्र के माध्यम से समझा रही हैं कि अगर इस पर्ची में मैंने किसका किसका नाम लिखा है, किसान है, रसोइया है, दूध वाला है, सब्जी वाला है, हाँ, डॉक्टर है, वकील है, बहुत सारी उन्होंने पर्चियां बनाई थी। और उन्होंने बोला कि बारी बारी से बच्चे आएंगे और इसमें से एक पर्ची उठाएंगे और पर्ची को खोलेंगे। जिस तरह से इस बाउल में रखा है, इसमें से एक पर्ची उठाएंगे और उसको ऐसे खोलकर खुद देखेंगे ऐसे, और उसको किसी को बताएंगे नहीं बच्चों, वह बच्चा सिर्फ खुद पढ़ेगा अपना कि मुझे क्या आया है। हम्म इस तरह से दूसरा बच्चा आएगा, उस उसको हटा देंगे और फिर वो पर्ची उठाएगा और इसका पर्ची उठाएगा, इसमें पढ़ेगा क्या लिखा है, फिर वो एक्टिंग करेगा। एक मैं आपको बताती हूँ, मैंने पढ़ लिया है, मैं उसकी एक्टिंग करके आपको बता रही हूँ, ठीक है। आप लोग को पहचानना है कि वो किसका अभिनय है। ये किसका अभिनय था बच्चों? किसका अभिनय था?
राइट, रसोईया का अभिनय था। हाँ, तो इसी तरह से शिक्षिका ने सभी बच्चों का मार्गदर्शन किया कि बच्चा आएगा, पर्ची खोलेगा, पर्ची पढ़ने के बाद उसमें क्या लिखा है उसे बोलेगा नहीं, वो खुद चुपचाप पढ़ेगा, क्योंकि अगर वो बोल देगा तो बच्चों को उत्तर पता चल जाएगा। तो उसको बोलना नहीं है, उस पर्ची में जो व्यवसाय लिखा है वो उसका एक्शन करेगा, अभिनय करेगा, वो देख के उस व्यवसाय का नाम से सभी बच्चे जो हैं वो बताएंगे। ठीक है बच्चों, फिर क्या हुआ बताती हूँ मैं आपको। देखिए, हाँ, क्या किया था मैंने आपको बताया कि पर्ची बना के सारी कृतियां लिखी हुई थी और शिक्षिका बहन जी ने उनको निर्देश दे दिया कि बारी बारी से सभी बच्चे आएंगे, पर्ची उठाएंगे और पर्ची लेने के बाद बच्चों को बहन जी ने बोला सिर्फ पाँच मिनट का समय मिलेगा बच्चों, सिर्फ पाँच मिनट का। अगर पाँच मिनट से ऊपर हुआ तो टिक टिक वन, टिक टिक टू, टिक टिक तीन, टिक टिक चार, टिक टिक पाँच, है ना, इस तरह से करके गेम ओवर हो जाएगा और वो आउट हो जाएगा बच्चा, मतलब वो हार गया, वो अभिनय नहीं कर पाया। तो सोचने के लिए बहन जी ने उन्हें कितने मिनट का समय दिया? पाँच मिनट का समय दिया। बोले सिर्फ पाँच मिनट का समय मिलेगा आपको सोचने के लिए। क्या सोचने के लिए? कि जो नाम आया है उनकी पर्ची में उसका अभिनय उन्हें किस तरह से करना है, और वो बच्चा अभिनय करेगा और शेष, शेष मतलब बाकी सभी विद्यार्थी उस व्यवसाय का नाम बताएंगे। फिर क्या था बच्चों, अभिनय का खूब रंग जमा। रंग जमना मतलब क्या होता है बच्चों? आनंद आना, है ना। अगर आप लोगों के साथ तो उनको बहुत आनंद आया, है ना। तो अभिनय का रंग जम गया, विद्यार्थियों ने एक से बढ़कर एक अभिनय किए, सभी बच्चों ने एकदम अच्छे से अभिनय किया क्योंकि बहन जी ने अच्छा मार्गदर्शन किया था, उन्हें सुझाव दिया था, सलाह दी थी ना कि किस तरह से करना है, चित्र के माध्यम से समझाया था। तो सभी बच्चों ने बहुत अच्छे से अभिनय किया और शेष बाकी सभी बच्चों ने उस व्यवसाय का नाम भी बताया और बच्चों को इसमें खूब आनंद आया। बहन जी ने सभी के अभिनय की खूब प्रशंसा की और आवश्यक मार्गदर्शन भी किया। मार्गदर्शन मतलब उन्हें सुझाव दिया, सलाह दिया। विद्यार्थी बहुत प्रसन्न हुए, बहुत खुश हुए बच्चे। प्रसन्न मतलब खुश। और घर जाकर उन्होंने अपना अपना अभिनय परिवार के सदस्यों के सामने प्रस्तुत किया। उन्होंने घर जाकर भी अपने मम्मी पापा को बताया कि आज हमारी बहन जी ने ऐसे ऐसे हमसे खेल कराया, हम आपको बताएं। और घर में परिवार में सबको उन्होंने बताया। घर वालों ने भी उन्हें खूब शाबाशी दी। बच्चों, शाबाशी देना मतलब उनकी पीठ ठोकना, हाँ, उन्हें बढ़ावा देना कि वेरी गुड बच्चों, बहुत अच्छा काम किया। और बच्चों ने सोचा कि सप्ताह का दिन अच्छा बीता और बच्चे खुशी खुशी अपने घर गए। हम्म ये देखिए बच्चे कितने प्रसन्न हैं, देख रहे हैं। इस तरह से प्रसन्न होकर रास्ते भर खुशी खुशी वो लोग अपने घर गए और अपने घर जाकर भी उन्होंने सारी कृतियां अपने घर वाले सदस्यों के सामने बताई। ठीक है बच्चों, आप लोगों को पाठ समझ में आ गया। अब हम चलते हैं इस पाठ में आए कठिन शब्दों के अर्थ के बारे में। ठीक है, इस पाठ में आए कठिन शब्दों के अर्थ हम देखेंगे। पहला है अंतिम। अंतिम का अर्थ होता है आखिरी। पंक्ति, पंक्ति का मतलब होता है कतार, एक लाइन। अर्ध गोलाकार, इसका अर्थ होता है आधा गोल। शेष, शेष मतलब बचे हुए। अभिनय, अभिनय का मतलब नकल। जो बहन जी ने अभिनय करने को बोला था ना, जिस जो व्यवसाय का नाम होगा उसकी नकल करना, अभिनय करना, नकल करना। प्रशंसा, प्रशंसा का मतलब तारीफ। मार्गदर्शन, मार्गदर्शन का अर्थ होता है सलाह। प्रसन्न, प्रसन्न का अर्थ होता है खुश। व्यवसाय, व्यवसाय मतलब कारोबार, धंधा, पेशा, वो कौन सा काम करते हैं। ठीक है बच्चों, अब हम इसका इस पाठ में आए गए मुहावरों के बारे में देखते हैं। इस पाठ में दो मुहावरा आया हुआ है। पहला था रंग जमना। बच्चों, रंग जमना का अर्थ होता है खूब आनंद आना, बहुत आनंद आना बच्चों। उस वाक्य प्रयोग, अब हमको इसका वाक्य बनाना है। यहाँ बहन जी ने आपको एक वाक्य बना के बताया है, लेकिन आपको इसी तरह से दूसरा वाक्य बना के मुझे दिखाना है। ठीक है बच्चों, तो यहाँ टीचर ने रंग जमना का वाक्य क्या बनाया है? कल की सभा में नेताजी का अच्छा रंग जमा। रंग जमना शब्द आ गया ना इसमें वाक्य प्रयोग में। दूसरा, शाबाशी देना। शाबाशी देना का अर्थ होता है बढ़ावा देना, बढ़ावा देना, उनको आगे बढ़ने के लिए प्रोत्साहित करना कि हाँ बहुत अच्छा किया। तो इसका वाक्य मैंने क्या बनाया है देखो बच्चों, परीक्षा में प्रथम आने पर पिताजी ने मुझे खूब शाबाशी दी। तो ये शाबाशी देना इस वाक्य में आ गया है। ठीक है बच्चों, तो इसी तरह से रंग जमना और शाबाशी देना, इसका आपको अपने वाक्यों में प्रयोग करके मुझे बताना है। ठीक है बच्चों, अब इसका स्वाध्याय देख लेते हैं हम लोग।
निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखो। पहला, बहन जी ने बच्चों को कौन सी सूचना दी? बताओ बच्चों, कौन सी सूचना दी थी? हाँ हाँ, याद है बच्चों, आप लोगों ने बिल्कुल ध्यान से सुना है। हाँ, वेरी गुड बच्चे, बहुत अच्छे बच्चे हो आप लोग, बिल्कुल ध्यान दे रहे हो और उत्तर भी एकदम बराबर बता रहे हो मुझे। हम्म, बहन जी ने बच्चों को अर्ध गोलाकार में बैठने की सूचना दी। दूसरा, सप्ताह का कौन सा दिन था? उत्तर, सप्ताह का अंतिम दिन था। तीसरा, बहन जी ने पहले से ही क्या बना ली थी? बहन जी ने पहले से ही पर्चियां बना ली थी। बच्चों देख लिया आप लोगों ने? अब यही प्रश्न मैं बाद में आपको दूंगी, हाँ आपको लिखना है इसे, तो ध्यान से देख लिया ना। सूचना कौन सी दी थी, कौन से आकार में बैठने की सूचना दी थी? अर्धगोलाकार में बैठने की सूचना दी थी। अर्धगोलाकार मतलब आधा गोला। शिक्षिका बहन आपने आपको बताया था ना, अर्धगोला मतलब कैसे, हाफ सर्कल में। हुँ? और दिन कौन सा था? अंतिम दिन था। और पहले से ही शिक्षिका बहन जी ने क्या बना ली थी? पर्चियां बना ली थी। इस तरीके से पर्चियां बनाकर रख ली थी। तो आपको ये समझ में आ गया, ठीक है। अब इसका स्वाध्याय देख लेते हैं जो पुस्तक में दिया हुआ है। बच्चों यहाँ पर चार सुविचार दिया है। झूठ बोलना बुरी बात है, है ना बच्चों, हमें झूठ नहीं बोलना चाहिए। दूसरा, आज का काम कल पर मत छोड़ो। कई बच्चे आलसी होते हैं ना, अभी मन नहीं कर रहा है, आज नहीं करेंगे कल करेंगे। आज का काम, अभी का काम हमें अभी करना है। जैसे आपको होमवर्क मिलता है क्लास में, आज आज आपने नहीं किया हुँ? और वो जमा हो गया, अब दूसरे दिन स्कूल में गए, दूसरे दिन का होमवर्क मिल गया, और फिर वो और भी मिल गया, आप ट्यूशन जाते हो ट्यूशन का होमवर्क मिल गया, तो आपके पास तो चार पेज का होमवर्क हो गया, तो काम का बोझ बढ़ गया ना सिर पे। तो क्या करेंगे, अगर हम काम छोड़ते जाएंगे तो हमारा काम बढ़ते जाएगा और हम और परेशान हो जाएंगे। तो इस सुविचार से हमें क्या सीख दे रहे हैं कि आज का काम कल पर मत छोड़ो, आज का काम अभी करो और कल जो मिलेगा वो कल करना। तीसरा है, सोचो समझो फिर करो। कोई भी काम करने के पहले उसको अच्छी तरह से सोचना चाहिए, समझना चाहिए, फिर करना चाहिए, नहीं तो हमारा काम गलत हो जाएगा। चौथा है, लालच बुरी बला है। बच्चों लालच नहीं करना चाहिए। इसके बारे में आपको मैंने कितनी सारी कहानी सुनाई है ना। लालच करने के चक्कर में हम हमारे पास जो है वो भी चला जाता है। ठीक है बच्चों, तो ये चार सुविचार है, ये भी आपको लिखना है। अब ये देखो स्वाध्याय दो, इसमें बच्चों चार चित्र है। आपको दिखाई दे रहा है चार चित्र बच्चों?
दूध वाला। नाम क्या लिखा है देखो बच्चों, चित्र के नीचे नाम देख लो, चित्र किसका है और नाम किसका लिखा है। यहाँ पर चित्र है किसका है, किसका है बच्चों? हाँ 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 बराबर, डॉक्टर का है, लेकिन नाम क्या दिया है? दूध वाला। तो ये गलत है ना बच्चों। तो यहाँ पे चित्रों के साथ में जोड़ियां गलत दी हैं जो हमको ढूंढ के लगानी है, हमको सही जोड़ी लगानी है। अब जैसे ये डॉक्टर है तो डॉक्टर कहाँ लिखा है? ये यहाँ लिखा है ये।
हेलो मनीषा मैडम, माइक चालू कर लो, माइक माइक मनीषा मैडम, हाँ माइक चालू करो, माइक माइक।
हाँ सर कब से बनता, फिर से करूँ क्या?
बस नहीं नहीं नहीं, बस अभी दो सेकंड तो बंद हुआ था।
हाँ पीछे नहीं गया। देखो बच्चों, ये हमारा तीसरा स्वाध्याय है। निम्नलिखित चित्रों को पहचानो और उनकी बोलियां और कृतियों का अभिनय करो। तो यहाँ पर मोर का चित्र दिया है, घोड़े का है और ये मेंढक का है। इनकी बोलियां कैसी होती है बच्चों? हाँ, मेंढक टर टर, घोड़ा हिन हिन और मोर म्याऊं, म्याऊं ऐसे बोलता है। घोड़ा हिन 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 ऐसे बोलता है। मेंढक कैसे बोलता है? टर टर टर। अच्छा बच्चों, इसके अलावा मैं आपको बताती हूँ, चिड़िया ची ची है ना, बिल्ली म्याऊं, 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 कुत्ता भौ भौ। इस तरह से अलग अलग पांच जानवरों की बोलियां आपको लिखना है, ठीक है बच्चों। और नीचे आ जाओ, यहाँ पे ये कृतियां दी हैं, ये लोग क्या कर रहे हैं ये हमें देखना है। ये देखिए यहाँ पर ये लड़का क्या कर रहा है, क्या कर रहा है बताओ बच्चों, बताओ बताओ बताओ, जल्दी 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 फटाफट, आपको दिखाई दे रहा है ना, बताओ। एकदम सही, रोटी बना रहा है। तो ये हमको इसका अभिनय करना है। तो कैसे करेंगे अभिनय? इस तरह से। तो ये अभिनय पता चल जाएगा कि क्या हो रहा है, रोटी बन रहा है। अब ये दूसरे चित्र में क्या हो रहा है, लड़की बर्तन धो रही है, तो बर्तन को ऐसे पानी में धो रही है, फिर उसको पोंछ रही है और रख रही है। इस तरह से बर्तन धोने का भी, इस तरह से कपड़ा धोने का कैसे करेंगे बच्चों, ब्रश मार रहे हैं, इस तरह से कपड़े धोने का अभिनय कर सकते हैं। और ये आखिरी चित्र में क्या हो रहा है, झाड़ू लग रहा है, तो झाड़ू लगाने का अभिनय हो रहा है। तो इस तरह से आपको, आप यह खेल घर में भी खेल सकते हो, है ना। जिस तरह से बहन जी ने कक्षा में आपको अभिनय सहित कृति बताया ना, उस तरह से आपको घर में भी आप पर्ची बना लो, घर में अपने दोस्तों के साथ खेलो, अपने भाई बहन के साथ खेलो। और ये वाला खेल तो हम सबके साथ खेल सकते हैं, हाँ, और इसमें बड़ा मजा आएगा, जैसे बच्चों को आया था ना मजा। ठीक है बच्चों, अब यह पाठ आपको एकदम अच्छी तरह से समझ में आ गया ना? हाँ, तो ये आज आपका गृह कार्य है। शुरू से हम लोग इसमें हमने विशेष बात क्या सीखी, सप्ताह के बारे में सीखी, सप्ताह के सात दिनों के बारे में पढ़ा, और सप्ताह का अंतिम दिन था शनिवार। उस दिन शिक्षिका बहन जी ने कक्षा में क्या क्या करवाया, कौन कौन सी कृतियां कराई, ये सब भी हमने देखा। पर्चियों का गेम खेला हमने, है ना, पर्चियों का गेम किस तरह से खेला, और वो गेम खेलने के बाद बच्चे बहुत खुश हुए, बहुत खुश हुए, घर जाकर भी उन्होंने बताया। और जो मैंने पहले तुम लोगों को सबसे पहले पाठ पढ़ाने के पहले कविता पढ़ाई थी, उसमें सप्ताह के सातों दिनों के नाम आए थे ना, याद है ना बच्चों आपको, याद है ना? सोमवार को आई रेल, मंगलवार को खेले खेल, याद है ना बच्चों? ठीक है, तो आप लोगों को आप लोगों को यह
हमारे क्लास के तो कोई नहीं है।
के सात के नाम आपको लिखने हैं बच्चों, ये आपका गृह कार्य है। ठीक है बच्चों, याद है कि नहीं गीत आपको? फिर से बोल दूं? हाँ, तो ये आपका घर काम है, गृह कार्य है, सप्ताह के सात दिनों के नाम लिखने हैं।
क्लास।
ठीक है बच्चों, कौन कौन सा वार होता है फिर से एक बार दोहरा देते हैं हम लोग। रविवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार। ये सप्ताह के सात दिनों के नाम आपको लिखने हैं। ठीक है बच्चों, तो इसी के साथ हमारा पाठ समाप्त होता है। धन्यवाद बच्चों। ठीक है, अगली तासिका में हम फिर मिलेंगे और इसके आगे का पाठ हम पढ़ेंगे। ठीक है बच्चों, धन्यवाद।